नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका। दोस्तों, बेहद इंटरेस्टिंग टॉपिक, जैसे कि लोग पूछते हैं कि कुंडली से क्या जाने कि उनके लिए फायदेमंद नौकरी होगा या व्यवसाय होगा। तो वैसे तो उसके बहुत योग बनते हैं, पर बहुत सरल तरीके से जो एक सिद्ध योग है और जो आप समझ भी सकते हैं, और वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। देखिए, ये कोई भी लगन हो सकती है, उसे भूल जाइए। ये एक का मतलब मेष लगन नहीं है, ये भाव है। भाव समझिए, पहला भाव, दूसरा भाव, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां, बारहवां, ये बारहवां भाव है। अब आप समझिए, छठा भाव नौकरी को दर्शाता है, दसवां भाव नौकरी को भी दर्शाता है, पर ज्यादा महत्वपूर्ण है व्यवसाय को दर्शाता है। ये आप समझ लीजिए। सबसे पहला, छठे भाव का स्वामी अगर बली होके केंद्र त्रिकोण में है या खुद की राशि में बैठा है तो जातक के नौकरी के योग बनेंगे। हालांकि ये बात अलग है कि वो कौन सा ग्रह है, है ना, उसके हिसाब से फील्ड चुननी होगी, उस फील्ड में वो जाने का योग बन सकता है। अब हम चर्चा करेंगे व्यवसाय की। दसवें भाव का स्वामी अगर बली होके, बली होके भाग्य में या फिर अपनी खुद की राशि में, लाभ भाव में या धन भाव में या पंचम भाव में बैठा है तो फिर आपके व्यवसाय के योग बनेंगे। हालांकि ऐसा नहीं है नौकरी नहीं होगी, दसवें भाव के स्वामी का देखा गया कि नौकरी के भी अच्छे योग बनेंगे। वो व्यक्ति जिंदगी के अंदर, जिंदगी के अंदर अच्छी आय कमाकर सुख तो भोगेगा, बट व्यवसाय में बहुत अच्छा कर सकता है। यहां बात यह हो रही है कि नौकरी अच्छी होगी, व्यवसाय, यानी दसवें भाव का स्वामी अगर बहुत मजबूत स्थिति में है और अच्छे भाव से संबंध बना के रखा है या खुद राशि में बैठा है तो व्यवसाय के अच्छे योग बनते हैं। छठे भाव का स्वामी अगर मजबूत स्थिति में है, अच्छे भाव से संबंध बना लिया, तो यहाँ पे जातक जो है अपनी जीविका नौकरी से ज्यादा करेगा तो ज्यादा फायदा मिलेगा। तो इस तरह अब ये नहीं कि दसवें भाव का स्वामी आप कह सकते हैं कि मैंने दसवें भाव का स्वामी देखा खुद की राशि में वो नौकरी कर रहा है, कर रहा है, उसको फायदा भी होगा। यहाँ पे योग बहुत अच्छे बनेंगे, जिंदगी के अंदर तमाम सुख भी प्राप्त करेगा, पर व्यवसाय में ज्यादा अच्छा फायदा। दूसरा योग जो देखा गया है बुध और शनि। देखिए, एक कंडीशन मैंने बता दी छठे और दसवें की। छठा भाव नौकरी के हिसाब से और दसवां भाव व्यापार की स्थिति को दिखाता है। बुध, जो बुध होते हैं वो वाणिज्य के, व्यापार के कारक होते हैं। अगर कुंडली के अंदर बुध बहुत स्ट्रांग है तो व्यक्ति को व्यापार में जाना चाहिए। यानी बुध दसवें भाव में कन्या का है या फिर आ, कन्या या मिथुन राशि का है, बली है, तो व्यक्ति को व्यापार में फायदा होगा। बुध दसवें भाव का स्वामी होकर दूसरे भाव में धन स्थान में बैठा है तो धन किससे संचय करेगा? व्यापार से, तो व्यापार में सफलता। इसी प्रकार बुध अगर भाग्य भाव में बैठा है, लाभ भाव में बैठा है और या फिर पंचम भाव में बैठा है स्ट्रांग होकर, या दसवें भाव का स्वामी होकर बैठा है, तो व्यक्ति को व्यापार में ज्यादा फायदा होगा। इसी प्रकार शनि अगर कुंडली के अंदर अच्छी अवस्था में है, वास्ता बना रखा है धन भाव से, पंचम भाव से, भाग्य भाव से, कर्म भाव से, लाभ भाव से, तो व्यक्ति को नौकरी में ज्यादा फायदा होगा। हालांकि अगर यहाँ पे शनि खुद अपनी राशि में बैठे हैं, दस लिखा है, तो शश नामक योग बना रखा है, व्यापार में फायदा होगा जातक को। व्यापार करेगा जूते का, लोहे का, सरिये का, रैक्सीन का, कोयले का, तो इसमें जातक को फायदा होगा। बट ये है कि अगर नौकरी करेगा तो जातक को ज्यादा फायदा होगा। समझने वाली बात यह है, आप समझ गए होंगे। दो कंडीशन मैंने आपको बताई। अब दोस्तों अगर दुरुत्तेश दूसरे भाव का और ग्यारहवें भाव का आपस में संबंध बन जाए, यानी किसी भी प्रकार दूसरे भाव का स्वामी, जैसे सपोज करो ये मेष लगन ही समझ लीजिए, यहाँ पे दो लिखा है यानी शुक्र और ग्यारह लिखा है यानी शनि, कुंभ, ग्यारह का मतलब कुंभ, दो का मतलब वृषभ, वृषभ राशि के स्वामी शुक्र और ग्यारहवें भाव के स्वामी शनि आपस में एक दूसरे की राशि में बैठे हों या कहीं पर भी केंद्र त्रिकोण में एक साथ बैठे हों, तो ये भी व्यापार का एक बहुत अच्छा योग बनता है, बहुत ही जबरदस्त योग बनता है। इसी प्रकार अगर ग्यारहवें भाव का स्वामी स्वामी और दसवें यानी लाभेश और कर्मेश में आपस में संबंध हो, एक दूसरे के साथ बैठे हो या देख रहे हो या एक दूसरे के घर में बैठे हो, तो भी व्यापार का अच्छा योग बनता है। दोस्तों अगर छठे भाव का स्वामी भी बली है, दसवें भाव का भी स्वामी बली है, तो आपको देखना होगा कि नवमांश में और षडबल में किस ग्रह की अच्छी कंडीशन है, उसके हिसाब से चुने। यानी जो ग्रह ज्यादा बली हो उसके हिसाब से फिर अपना जीविका आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये मैंने कुछ कंडीशन आपको बताई बहुत सरल तरीके से। मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।